स्वागत है दोस्तों CHO Academy चैनल में। दोस्तों एक और शानदार वीडियो लेकर आए हैं। वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP community health officer document verification update 2022 को लेकर। जी हाँ दोस्तों, DV के दौरान ईडब्ल्यूएस और ओबीसी दोनों कैंडिडेट को यहाँ पे ज़्यादा नुकसान होने वाला है। क्यों होने वाला है इस वीडियो में मैं आप लोगों को बिल्कुल बताऊंगा। और जो दूसरे राज्य के अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं उनको डॉक्यूमेंट वेरीफिकेशन में बाहर कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं वो भी मैं आपको प्रूफ के साथ यहाँ पे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और किस प्रकार से वेटिंग लिस्ट है वो आएगी, कैंडिडेट बार बार मैसेज कर रहे हैं कि सर वेटिंग लिस्ट आएगी क्या? बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आएगी। किस बेस पे आएगी ये तमाम बातें मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो वीडियो में आपको एंड तक ज़रूर बने रहना है। और जो कैंडिडेट हमारे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें आने वाली हर एक वैकेंसी की अपडेट्स जानने के लिए। और जो बेल आइकन है उसको ऑल नोटिफिकेशन पे प्रेस कर लें ताकि हर एक वैकेंसी के अपडेट आप लोगों तक CHO Academy चैनल के माध्यम से पहुंच सकें। अब चलते हैं सीधा हम बात मुद्दे की तरफ लेकर चलते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोगों को एक लिस्ट यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ जो कि यूपी nhm की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से ये लिस्ट है वो रिलीज की गई है, जो आप लोगों को बार बार परेशान कर रहे हो और मैसेज कर रहे हैं। जो कैंडिडेट परेशान है उन कैंडिडेट के लिए यहाँ पे मैं इस पीडीएफ के ज़रिए आप लोगों को यहाँ पे समझाने की कोशिश करूँगा कि जो जितने भी आप लोग कमेंट कर रहे हैं उन सभी कमेंट का इस पीडीएफ के माध्यम से आपको आंसर है वो मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि सबसे पहले पॉइंट नंबर एक की हम बात करेंगे, whether OBC and EWS certificate obtain before एक चार दो हज़ार बाईस या आफ्टर नौ आठ दो हज़ार बाईस। क्योंकि कैंडिडेट मैसेज कर रहे हैं कि सर ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है वो कब का होना चाहिए। देखो यहाँ पे साफ साफ nhm ने अपनी गाइडलाइन जारी करके बता दिया है कि जो एक चार दो हज़ार बाईस है इससे पहले या फिर नौ आठ दो हज़ार बाईस इसके बाद का अगर आपके पास है तो आप एलिजिबल नहीं हो। ये बोल रहा है कि अगर है तो नहीं हो आप एलिजिबल, क्योंकि considered as unreserved candidate and detail sent to state by PSC। अगर आप नॉट एलिजिबल हो, अगर ऐसा आपके पास है तो आप अनरिजर्व कैटेगरी में आपको रखा जाएगा। और अगर आपके पास एक चार दो हज़ार बाईस से लेकर नौ आठ दो हज़ार बाईस इसके बीच का है तो आप एलिजिबल हो, ये या इसमें यहाँ पे साफ साफ बताया गया है। पॉइंट नंबर टू की हम बात करें, valid registration certificate from UP nurses and midwife council issue on और बिफोर डेट नौ आठ दो हज़ार बाईस। अगर इससे पहले का है आपके पास तो आप बिल्कुल एलिजिबल हो इसके लिए। अगर इसके बाद अब जो पॉइंट नंबर मैंने अपने थंबनेल में आप लोगों को बताई थी, क्या बताई थी कि जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं उनको बाहर कर रहे हैं, आउट आउट कर रहे हैं, वो क्यों हो रहे हैं, ज़्यादा कैंडिडेट बाहर क्यों हो, हो रहे हैं और बाहर होने की वजह से ही यहाँ पे वेटिंग लिस्ट आने का बहुत बहुत चांस है। क्योंकि बाहर क्यों हो रहे हैं, क्योंकि वैकेंसी आने से पहले जो अदर स्टेट के कैंडिडेट थे उनके पास यूपी का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं था। जैसे ही वैकेंसी आई है नौ आठ दो हज़ार बाईस, इसके बाद उन्होंने यहाँ पर आर ओ सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया है। तो ये बोल रहा है अगर इससे पहले का है आपके पास यस है तो आप एलिजिबल हो, अगर नहीं है तो आप नॉट एलिजिबल हो। तो इसकी वजह से रिजेक्ट कर दिया जाएगा four C C H N training के लिए आपको यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इसकी वजह से हैं जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे बाहर हो जाएंगे। पॉइंट नंबर तीन की बात करें, whether female candidate have the valid caste certificate issue from father side. अब यहाँ पर अगर किसी लड़की की शादी हो गई है और उसके पास अपने फादर यानी अपने पीहर की पक्ष से अगर उसके पास कास्ट सर्टिफिकेट है तो वो एलिजिबल है। साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ, अगर यस अगर है उसके पास तो वो एलिजिबल है, उसने लगाया है तो बिल्कुल एलिजिबल है। इस तरह का भी मैसेज मेरे पास चार पांच कैंडिडेट का मैसेज आया है कि सर किस साइड का यहाँ पे हमें कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है। इसमें ये नहीं बताया गया है कि वो कब का होना चाहिए, यहाँ पे यही बोला है कि कास्ट सर्टिफिकेट है वो किस साइड का है, इतना ही बोला है। यहाँ पे डेट मेंशन नहीं है, तो इसका मतलब अगर अभी भी आपके पास नहीं है तो आप बनवा सकते हैं बिल्कुल। इसमें साफ-साफ आप लोग देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं और जो मैंने बताया वो सुन सकते हैं। क्योंकि अगर आपके पास है अपने पीहर अपने मायके का तो आप एलिजिबल हो, और अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉट एलिजिबल हो। और सी सी एच एन ट्रेनिंग के लिए आपको क्या कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सारी डिटेल यहाँ पे इस पॉइंट के माध्यम से आप लोग समझ सकते हैं। अगर समझ में नहीं आई, बाकी समझ में आ गई होगी। पॉइंट नंबर चार की हम यहाँ पे बात करें, whether female candidate found pregnant. अगर कोई लेडीज़ है वो प्रेग्नेंट है तो उसके पास अगर डॉक्यूमेंट्स है तो वो एलिजिबल है, वो उसको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे सबमिट करने होंगे, साफ-साफ यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये काम तो इजीली हो जाएगा। पॉइंट नंबर फाइव है, whether candidate submitted E W S O B C S C S T certificate of other state and short listed under that category. अब यहाँ पे क्या बोला गया है कि जो दूसरे स्टेट के कैंडिडेट हैं, जैसे ओ बी सी का है, जनरल कैटेगरी का है, ओ बी सी का सर्टिफिकेट यहाँ पे लगा दिया गया है, तो ऐसे करने वाले कैंडिडेट को यहाँ पे नॉट एलिजिबल लिस्ट में डाला जाएगा और वो एलिजिबल यहाँ पे नहीं माने जाएंगे और सी सी एच एन ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर आपने ऐसा किया है यस, तो आपको एलिजिबल नहीं माना जाएगा यहाँ पर और यहाँ पर आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। पॉइंट नंबर छः है, बिल्कुल सेम है। पाँच नंबर पॉइंट में है कि अदर स्टेट का है और पॉइंट नंबर छः में है कि कैंडिडेट अगर उत्तर प्रदेश का है और उसके पास candidate the at the time of submission of application different from certificate produce at the time of document verification. अगर आपके पास जनरल का है और आप ओबीसी का यहाँ पे डिफरेंट का सर्टिफिकेट DV के दौरान अगर आप दिखा रहे हो, अगर ऐसा पाया गया तो आप नॉट एलिजिबल हो, सी सी एच एन ट्रेनिंग के लिए आपको रिजेक्ट कर दिया गया। इसका कैलकुलेशन है वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। पॉइंट नंबर सेवन है whether candidate submitted incomplete original document at the time of DVP। तो आ, सारे अपने जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं डॉक्यूमेंट वेरीफिकेशन के दौरान अगर सारे कैंडिडेट डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप एलिजिबल हो। Consider for C C H N training subject to submission of required original documents within seven working days from the date of document verification at the programme study centre PSC. तो ये इस प्रकार से यूपी एनएचएम ने ये गाइडलाइन जारी करी थी और उसी रिजल्ट के दौरान डॉक्यूमेंट वेरीफिकेशन की जो लिस्ट आई थी उसके साथ, तो ये लिस्ट लोगों को समझ में नहीं आई, मैसेज आ रहे थे बार बार, उसके आधार पे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बहुत ही इजी तरीके से बता दिया गया है। बाकी कोई भी कैलकुलेशन होगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको बिल्कुल रिप्लाई दिया जाएगा, जवाब दिया जाएगा। और जब तक यहाँ पे रिजल्ट पूर्णतया आपका वेटिंग लिस्ट नहीं आ जाए, आपको हम हर एक वीडियो के साथ आप लोगों को यूपी CHO की अपडेट है वो देते रहेंगे। तो जल्दी से जिन कैंडिडेट ने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आने वाली भावी वैकेंसी हो या फिर कोई भी रिजल्ट के अपडेट हो, कोई भी अपडेट हो, आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे प्रेस कर लें ताकि हर एक वैकेंसी के अपडेट आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंच सकें। जो सब्सक्राइब बटन है उसके पास में नोटिफिकेशन का बटन होता है, उसको ऑल नोटिफिकेशन पे प्रेस कर लें ताकि हर एक वैकेंसी के अपडेट आप लोगों तक पहुंच सकें। धन्यवाद दोस्तों, न्यू वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।